जी तो न्यूरो एनाटॉमी सीरीज़ में बेसिकली आज का जो टॉपिक है वो septum pellucidum है। सेप्टम का वर्ड सुनते ही आपके जहन में एक ही चीज़ आती है कि डिवीजन ऑफ समथिंग। तो ऑब्वियसली यहाँ पे भी डिवाइड कर रहा है, लेकिन किसको कर रहा है, कहाँ पे कर रहा है, ये देखना है। पहले जो हमने सेप्टम्स पढ़े थे वो पढ़े थे हमने ड्यूरा मैटर में, जहाँ पे basically different parts of the brain, not cerebrum और स्पेसिफिक लॉब, वहाँ पे ब्रेन के डिफरेंट पार्ट्स डिवाइड हो रहे थे इन डिफरेंट कंपार्टमेंट्स, और आ, उसके जो हमने बोला था कि ये भी सेप्टम है ड्यूरा मैटर बना रही थी, यहाँ पे विद इन द सेरिब्रम है, ठीक है। तो किस तरह से डिवाइड होता है वो देख लेते हैं। जो septum pellucidum है, बेसिकली आप अगर इस डायग्राम को अच्छे से देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगी। ये septum pellucidum जो है ये डिवाइड कर रहा है कॉर्पस कैलोसम को फोर्निक्स से, यानी फोर्निक्स और कॉर्पस कैलोसम इसकी वजह से डिफ्रेंशिएट हो रहे हैं, डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। अब हम रिलेशन भी इसी पे ले जाएंगे। अब जो आपको पता है कॉर्पस कैलोसम का एंटीरियर एंड होता है, वहाँ पे होता है रोस्ट्रम, तो रोस्ट्रम इसके एंटीरियरली आ जाता है और बॉडी इसके सुपीरियरली आ जाती है और पोस्टीरियरली इसका स्प्लीनियम आ जाता है और इन्फीरियरली फोर्निक्स आ जाता है। ये इसके रिलेशंस हो गए। ये एक्चुअली आपको अगर कोई पूछे कि what is the septum pellucidum stretching, cause of stretching, तो जो कॉज ऑफ स्ट्रेचिंग है वो यही है कि ये सेप्टम है, तो सेप्टम ने डिवाइड करना है और स्ट्रेच हो जाना है जब इन दो चीज़ों ने स्ट्रेच होना है, ठीक है। स्ट्रेच होने की डिफरेंट कंडीशन हो सकती हैं, मे बी फ्लूइड अक्यूमुलेशन और डेड सेल, कुछ भी और हो सकता है। लेकिन स्ट्रेच होने की एक बड़ी वजह यह भी है कि ये दो स्ट्रक्चर्स आपस में मिले हुए हैं, जब थोड़ी बहुत भी मूवमेंट होगी तो ये स्ट्रेच होंगे और ये बेसिकली डिफ्रेंशिएट ही इन दो पॉइंट्स को कर रहा होता है जो कि कॉर्पस कैलोसम और फोर्निक्स होते हैं। उसके बाद इसकी इंपॉर्टेंस भी ये है कि ये हेल्प करता है in partitioning of the lateral ventricle. वही बात हो गई कि जो लेटरल वेंट्रिकल्स हैं वो बेसिकली सी एस एफ रखते हैं। ऑब्वियसली जब सेरिब्रल एडिमा या कोई भी ऐसा केस होता है तो वहाँ पे अक्यूमुलेशन ऑफ फ्लूइड होती है। अब अक्यूमुलेशन ऑफ फ्लूइड का सबसे बड़ी रीज़न जो है वो ज़्यादा प्रोडक्शन ऑफ सी एस एफ है। जब वो ज़्यादा आएगा तो ऑब्वियसली स्ट्रेच होगा और ये क्यों उसको पार्टीशन कर रहा है, तो ये जब इनमें ज़्यादा आ जाएगा लेटरल वेंट्रिकल्स में तो ये स्ट्रेच ही होगा ना, तो इस तरह से ये स्ट्रेच हो सकता है। अच्छा, उसके बाद जो एक चीज़ है कि इसकी नेचर कैसी है। बेसिकली ये ग्रे मैटर और वाइट मैटर दोनों से मिल कर के बना होता है और इसको कवर किया होता है एपेंडाइमा ने, ठीक है। That's all about the septum pellucidum. इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम क्लिनिकल्स को डिस्कस करते हैं। स्टे ट्यून्ड, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।